Assalamu alaikum and what's up guys I hope so you all are in good service guys if you haven't subscribed my channel do subscribe it and please share it with all your friends and fellows so that my time is well so guys this video में मैं आपको बताऊंगे कि आपने ENT के लिए कौन सी बुक परचेस करनी है so यह आपको नजरा रही है this is Dhingra ठीक है and ENT के लिए आपने यही बुक परचेस करनी है लेकिन आपने selectively इसको पढ़ना है ठीक है इसके अगर मैं आपको contents तिखाऊं तो वो काफी यानी जादा है और हर chapter जो है वो पढ़ने वाला नहीं है कुछ सरफ आपने MCQs के लिए पढ़ने हैं ठीक है like anatomy of ear is only MCQs ठीक है it's just for MCQs, सरफ MCQ based है अपने चीज़े करनी है बाकी main chapters जो इन पर मैं star लगाया हूए वो आपने जो है thoroughly करने है और उन ही मैं से क्यों जो है mostly आते होते हैं ठीक है यहां के आप देख सकते हैं जो मैंने highlight की है या जो मैंने आगे star लगाया है most important chapters ठीक है और यही आप लोगों ने करने है और इसी में से ही आपका mostly 80 to 90% जो है वो paper cover हो जाता है 80 to 90% नहीं बलके 100% जो है आपका paper जो है इसमें से cover हो जाता है ठीक है और मैंने आपको बताना था कि जो ENT का paper होते है mostly उसमें आपके पास past paper से questions आते हैं especially essay queues so ENT में आपने ये परशानी होना कि ये paper जो है मुछिल होगा इस वाल फॉम दो पास एक है total paper past अपका कि लुदी जो है वो superficially पढ़ी है उसको पढ़ने का time नहीं मिला रख फॉत्पास okay आपका तो इस सिर्फ़ पास पास हो सकता था तो हिंटी के अबजगीर भी इतने मुश्किल नहीं थे, बहुत असान थे, और पेपर भी ओवरॉल जो था, उसका बहुत बहुत एजी था, ठीक है, so this was about ENT.